नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मेरा नाम है संजीव और आप देख रहे हैं न्यू टेक एंड ट्रिक्स। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे SBI debit card पर ई कॉम सर्विसेज कैसे Activate करें। आपको अपने कार्ड पर ई कॉम सर्विसेज Activate करना ज़रूरी है। जब तक ये service activate नहीं होगी तब तक आप अपने कार्ड का ऑनलाइन यूज़ नहीं कर पाएंगे। ई कॉम सर्विसेज को आप दो तरह से Activate कर सकते हैं। अगर आप इंटरनेट बैंकिंग का यूज़ करते हैं तो आप इस service को इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा Activate कर सकते हैं। इंटरनेट बैंकिंग से इस service को कैसे Activate करते हैं, आई बटन पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। आप इस service को SMS के द्वारा भी Activate कर सकते हैं। SMS से इस service को Activate करने के लिए आपको अपने Registered Mobile Number से एक SMS सेंड करना होगा। जो नंबर आपने अपने बैंक के साथ में रजिस्टर कराया है उसी नंबर से आपको SMS करना है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। SMS आपको कैपिटल लेटर में ही टाइप करना है। तो चलिए SMS को टाइप कर लेते हैं। SMS में आपको टाइप करना होगा S W O N, space देना है, उसके बाद में आपको लिखना है ई कॉम, स्पेस देना है। अब आपको जो आपके कार्ड पर जो लास्ट की 4 डिजिट है उसको आपको टाइप कर देना है और इसको आपको सेंड करना होगा zero nine double two three nine और 5 टाइम्स आपको 6 टाइप करना है और इसे आपको सेंड करना है। SMS सेंड करने के बाद में आपको एक कंफर्मेशन मैसेज मिलेगा। ये कई बार आपको तुरंत मिल जाता है और कई बार आपको 10-5 मिनट के बाद में मिलता है। अगर आपको ये SMS नहीं मिलता है अगर पूरे दिन, तो आप दूसरे दिन ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए SMS को सेंड करते हैं। तो हमें SMS मिल गया है और इस SMS में लिखा हुआ है, dear customer, your request for switching on ecom service for card number is process successfully. इस SMS के मिलने के तुरंत बाद ही आपका कार्ड Activate हो जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thanks for watching.